एक पैन में हम 2 कप या 500 ml के करीब फुल क्रीम मिल्क ले लेंगे और गैस अन करके इसे गरम कर लेंगे जब इस दूद में एक उबाला जाए तो हम गैस को मीडियम फ्लेम पे कर लेंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि हमारा जो ये मिल्क है वो 2 कप से 3-4 कप तक ना रिड्यूस हो जाए इसका वॉल्यूम जो है आप 60% जो है रिड्यूस कर दीजे बॉल करके आप दूद को 20 विट में स्टार भी करते रहें ताकि ये जले नहीं अब थोड़े से दूद में एक टेबल स्पून के करी मैदा लेके हम दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स कर दें ध्यान रहे इसमें हमें लंप्स बिल्कुल नहीं चाहिए इसमें गांट बिल्कुल नही की चाहिए और इसमें अच्छे से मिक्स करें अब इस मिक्स चलग अपने बॉilк मिल्क में डाल देंगे और उसे मिक्स करनेगे हमें इसे 2-3 मिनिट के लिए मीडियम grown पे अच्छे से मिक्स करना है कि की ताकि इसमें कोई काम सिरीब रहे और यह त्यों हो जाएगा तो आप गैस को आफ कर तीचे और उसे ठकडा करने के लिए अलग रखने हमें रबडी जैसी कंसिस्टेंट से चाहिए एक बॉल में हम लेंगे अब 200 गराम के करी पटर ठंडा नहीं लेना है रूम टेंपरेचर पे लेना है और उसमें हम एड करेंगे हाफ टी स्पून के करी बनीदा उसके बाद हम इसमें आड करेंगे 5 टेबल स्पून के करी पीसी वी चीनी और इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम इसमें आड करेंगे मिल्क जो हमने ठिक करके रखा है जिसकी रबडी बनाई है वो इसमें आड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर अब इसे तब तक मिस्स करना है जब तक यह अपने वॉल्यूम का डबल ना हो जाया और इसकी सॉफ्ट जो है पीक्स ना बनने लगें सॉफ्ट चोटिया ना बनने लगें इसके बाद हम इसे फ्रिज में 20-25 मिनट के लिए ठंटा होने के लिए रख लेगें 20-25 मिनट के बाद आप क्रीम को फ्रिज से निकालने और बोल को पलटके देखें आप देख सकते हैं हमारा क्रीम बिल्कुल नहीं गिर रहा है अब आपका विप्ट क्रीम जो है वो यूज करने के लिए तियार हो गया है आप चाहें पाइपिंग में डालके इस क्रीम को चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रिस करना मत पूलिएगा